आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से back to back winning match prediction के साथ। हेलो दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं Gyan Kosh और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के उन्नीसवें मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा टीम इंडिया और पाकिस्तान के बीच। ये मुकाबला नौ जून को इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग रात आठ बजे Nassau County International Stadium New York में खेला जाएगा। हम इस वीडियो में बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, पिच रिपोर्ट की, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, करेंगे टीम का कंपेरिजन और जानेंगे कौन सी टीम जीतने वाली है इस मुकाबले को। इसलिए अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। बात करें अगर इन दोनों के बीच हुए हेड टू हेड मुकाबलों की, तो इन दोनों के बीच अभी तक कुल बारह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से नौ मुकाबलों में इंडिया की टीम जीती है, वहीं तीन मुकाबलों में पाकिस्तान ने जीत हासिल की है। हेड टू हेड मुकाबलों के अकॉर्डिंग यहाँ पर टीम इंडिया का पलड़ा काफी ज्यादा भारी नजर आ रहा है। अब बात करें अगर दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, तो हमें पाकिस्तान की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, उस्मान खान, फखर जमान, आजम खान, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर और हारिस रऊफ। पाकिस्तान की टीम देखने में काफी स्ट्रांग नजर आ रही है, क्या इस मुकाबले को जीत पाएगी? इससे पहले बात करेंगे हम क्या रहेगी टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन। तो हमें इंडिया की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और मोहम्मद सिराज। दोनों ही टीमों का कंपेरिजन किया जाए तो यहाँ पर टॉप ऑर्डर में दोनों ही टीमें काफी स्ट्रांग नजर आ रही हैं और इनफॉर्म भी हैं। वहीं अगर मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो यहाँ पर मिडिल ऑर्डर में भी दोनों ही टीमें लगभग बराबर हैं। वहीं बॉलिंग लाइनअप में भी दोनों ही टीमें लगभग बराबर नजर आ रही हैं। दोनों ही टीमों के पास काफी अच्छी पेस बैटरी है, तो इन दोनों के बीच हमें एक बेहतरीन हाई स्कोरिंग जैकपॉट मुकाबला देखने को मिल सकता है। अब बात करें अगर पिच रिपोर्ट की, तो ये मुकाबला खेला जाएगा Nassau County International Stadium New York में। यहाँ के बीच आमतौर पर बैटर्स और बॉलर्स दोनों के लिए ही काफी फायदेमंद साबित होती है और यहाँ पर मीडियम स्कोरिंग या लो स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं। यहाँ के फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ तीन, वहीं सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर सौ रन है। यहाँ पर आज जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी, क्योंकि यहाँ पर टारगेट चेज करना काफी मुश्किल होता है। यहाँ का हाईएस्ट टोटल एक सौ सैंतीस है, वहीं लोएस्ट टोटल की बात की जाए तो सतहत्तर है। यहाँ पर अभी तक हाईएस्ट चेज सत्तानबे हुए हैं। यहाँ पर आज जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी लेगी। यहाँ पर स्पिनर्स के मुकाबले पेसर्स को काफी मदद देखने को मिलती है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर पेसर्स एक बार फिर से विकेट लेते हुए नजर आएंगे। हमने बात की दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, पिच रिपोर्ट की और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। अब वक्त है हमारी फाइनल प्रेडिक्शन का। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम को इसलिए ज्वाइन करना है क्योंकि वहाँ पर टॉस की अपडेट, मैच की अपडेट तो आती आती है, इसी के साथ सेशन भी वहीं पर प्रोवाइड किए जाते हैं और जो अदर लीग चल रही है और अदर मैचेस चल रहे हैं उनकी भी प्रेडिक्शन आपको टेलीग्राम पर ही मिल जाती है, वो भी बिल्कुल ही फ्री। सारी की सारी अपडेट आपको बिल्कुल ही फ्री निन्यानवे परसेंट एक्यूरेट दी जाती है, इसलिए अभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करें अगर अपने पर्सनल प्रेडिक्शन की, तो हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग इस मुकाबले में दोनों ही टीमें लगभग बराबर नजर आ रही हैं, लेकिन हमारा पर्सनल प्रेडिक्शन ये कहता है कि इस मुकाबले को टीम इंडिया जीतेगी। हाँ दोस्तों, इस मुकाबले को टीम इंडिया जीतने वाली है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि ये मुकाबला पूरी तरह से जैकपॉट होने वाला है। टॉस प्रेडिक्शन सेशन और मैच की सारी अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, इसलिए अभी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।